Hello so friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपने 4G मोबाइल में 5G network कैसे चलाएं। तो फ्रेंड्स, वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को पूरा एंड तक देखना, तभी आप वीडियो को अच्छे प्रोसेस से समझ पाओगे। तो फ्रेंड्स, आइए चलते हैं, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर पहले सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर कनेक्शन का ऑप्शन दिख रहा है। इस कनेक्शन वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही कनेक्शन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं कि कनेक्शन ओपन हो चुका है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें मोबाइल नेटवर्क वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही मोबाइल नेटवर्क वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि मोबाइल नेटवर्क ओपन हो चुका है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें एक्सेस पॉइंट नेम्स दिख रहा है, इस वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि एक्सेस पॉइंट नेम ओपन हो चुका है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जिस सिम में 5G network चलाना है उस सिम पर क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें सिम 1 में 5G network चलाना है, तो सिम 1 पे क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं कि सिम 1 में मेरा वोडाफोन सिम लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर ऐड का ऑप्शन दिख रहा है, इस ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे ऊपर नेम दिख रहा है, यहाँ नेम वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर अपने सिम का नेम लिखना है, बिना स्पेस के वोडाफोन 5G लिखना है। लिखने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे ही ओके करते हैं फ्रेंड्स, अगला ऑप्शन देखेगा APN, इस वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लिख देंगे वोडाफोन स्पेस 5G। एक बात ज़रूर ध्यान में रखना फ्रेंड्स, यहाँ पर वोडाफोन स्पेस 5G लिखना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे ही ओके करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर यूज़र नेम पूछेगा, यूज़र नेम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर सिम का नेम डाल देना है। तो फ्रेंड्स, मेरा सिम वोडाफोन है, मैं वोडाफोन लिख देता हूँ। वोडाफोन टाइप करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर ओके का ऑप्शन आएगा, इस ओके वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही ओके करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर नीचे सर्वर का ऑप्शन आएगा, इस सर्वर वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स यहाँ पर www.vodafone5g.com लिख देंगे। जैसे ही इतना लिखते हैं फ्रेंड्स, लिखने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे ओके का ऑप्शन आए, इस ओके वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही ओके करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो फ्रेंड्स जैसे स्क्रॉल करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर एथेशनल टाइप दिख रहा है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हमें नॉन कर देना है। नॉन करने के बाद फ्रेंड्स अगले वाले ऑप्शन पे APN type में जाएंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें डिफ़ॉल्ट ही रहने देना है। तो फ्रेंड्स अगला ऑप्शन APN protocol दिखेगा, इस वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं IPv4 दिख रहा है, इस वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर अगला ऑप्शन आएगा APN roaming protocol, इस वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कई सारा आपको ऑप्शन दिखेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं बैरियर का ऑप्शन दिख रहा है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारा आपको ऑप्शन दिख रहा होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर LT वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, उसके बाद नीचे ओके का ऑप्शन आएगा, उस ओके वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही इतना करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे नीचे friends mobile virtual network operator type दिख रहा है फ्रेंड्स, इस वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हमें कई सारा आपको ऑप्शन दिखेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही इतना करते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पर नेटवर्क 5G बन जाएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे ऊपर 3 डॉट का ऑप्शन दिखेगा, उस 3 डॉट वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही उस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर सेव का ऑप्शन आएगा, उस सेव वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं कि वोडाफोन 5G network बन चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वोडाफोन 5G network चला सकते हैं। जैसे ही वोडाफोन 5G network वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स हमारे मोबाइल 5G network में चलने लगी। आइए चलते हैं, हम आपको दिखाते हैं कि वोडाफोन से हमारा मोबाइल कैसे 5G network से चलता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बैक चले आएंगे। बैक आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर यूट्यूब ओपन करेंगे। जैसे ही यूट्यूब ओपन करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर शॉर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर शॉर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ये देख सकते हैं कि हमारे मोबाइल 4G मोबाइल यहाँ पर 5G चलने लगा है। फ्रेंड्स ये देख सकते हैं कि वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।